होली का टाइम हो और गुजिया ना बने तो पता ही नहीं लगता कि होली आ गई है। नमस्ते दोस्तों, आज मैंने बनाया है होली स्पेशल गुजिया की रेसिपी, जो कि बहुत ही खस्ता, बहुत ही करारी और बहुत ही अच्छी बनी थी। जिस जिसने खाया सबने बहुत ही तारीफ़ करी और मैंने ढेर सारा पैक किया था मंदिर ले जाने के लिए, तो मंदिर में भी सबने बहुत ही तारीफ़ करी मेरी कि बहुत ही टेस्टी बना है। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि ये गुजिया कैसे बनानी है। और सबसे ख़ास बात इसमें ये है ना कि इस गुजिया में ना तो मेरे पास गुजिया बनाने का सांचा था और ना तो मैंने हाथ लगाया है, लेकिन Perfect गुजिया बनके तैयार हुई है। कैसे बनी है आइए देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है मैदा, एक नॉर्मल मैंने कटोरी ले ली है, उससे मैंने तीन कटोरी मैदा लिया है। और जिससे मैंने मैदा लिया है ना तीन कटोरी, उसी से थ्री फोर्थ मतलब आधे से थोड़ा ज़्यादा पौना कटोरी मैंने घी लिया है, थोड़ा सा मेल्टेड घी था और उसको मैंने इसमें डाल दिया है। और अब अच्छे से हम इसको मोइन देंगे मैदे को घी के साथ। और जितना हम अच्छे से मोइन करते हैं ना, कोई भी अगर हम ऐसी चीज़ बनाते हैं जो खस्ता चाहिए तो वो बढ़िया बनती है। तो मोइन देने में बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी है, खूब आराम से प्यार से हाथों से मसल मसल के और अच्छा सा मोइन देना है तब तक जब तक ना ये पूरा मैदा जो है वो भरभरा सा ना हो जाए। तो ये देखिए कैसे हो गया है दानेदार। और इसको इस तरीके से हम मुट्ठी में लेके देखेंगे और अगर साथ में आ रहा है तो it means कि हो गया है ये, और इतना ही घी चाहिए। तो अब मैं इसमें ना थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और एकदम सख्त आटा लगाऊंगी, मतलब बिल्कुल टाइट, पानी का यूज़ कम करना है क्योंकि आटा अगर गीला हो गया ना तो फिर चाहे आप जितना भी मर्जी <laughs> इसमें घी डाल लो, तेल डाल लो, बट ये खस्ता नहीं होगा। तो इसलिए आटा जो है ना वो बिल्कुल सख्त लगाना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा मेहनत भी लगेगा, बट आटा बढ़िया लग गया तो बढ़िया गुजिया बन जाएगा। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालना है बिल्कुल। और देखिए मैंने गूँथ लिया है सख्त सा आटा, अभी पूरा तो नहीं गूँथा है बट इकट्ठा हो गया है। तो अब मैं क्या करूँगी ना, इसको आराम से ढक दूँगी, बिल्कुल ऐसे बर्तन से ढक के दबा देना है, या फिर आप गीले कपड़े से भी ढक सकते हैं ताकि बिल्कुल हवा नहीं लगे इसमें। और अब मैंने कढ़ाई गरम की है और इसमें सिर्फ एक चम्मच घी डाला है मैंने, बिल्कुल थोड़ा सा, और इसको इस तरीके से फैला लेना है। और उसके बाद ये मैंने लिया है कटा हुआ बादाम, बादाम को मैंने गोल गोल काटा है। और उसके बाद मैंने बिल्कुल छोटे छोटे पतले पतले काट के लिए हैं नारियल, बादाम से थोड़ा सा कम है नारियल, और बादाम की ही क्वांटिटी में मैंने लिया है कटा हुआ काजू।
तो ये सारी चीज़ों को हमने ना बिल्कुल लो फ्लेम पे दो ढाई मिनट भूनना है, ताकि ना एक तो इससे ना जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर है ना वो निकल जाएगा, तो गुजिया काफ़ी लंबे टाइम तक ख़राब नहीं होगी। दूसरा कि ये थोड़ा सा क्रंची हो जाता है तो वो अच्छा लगता है खाने में, और एक अच्छी सी स्मेल आएगी ना तब तक भूनना है हमें इसे। बाद में मैंने इसमें थोड़ा सा किशमिश भी डाला है। किशमिश भी अगर कट करके डालें तो ज़्यादा बेटर है, बट मेरे पास टाइम की कमी थी तो मैंने ऐसे ही डाल दिया है। और इसको ना बिल्कुल लो फ्लेम पे भूनना है हमें। और ये देखिए ये भुन गया है, दो ढाई मिनट में ही हल्का हल्का इसका कलर चेंज हो गया है। अब भी दिखाती हूँ मैं आपको, ये देखो बढ़िया से भुन गया है। अब इसको हम रख देंगे और सेम कढ़ाई को हमने वापस चढ़ा लेना है, कपड़े से साफ़ कर लिया है मैंने। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा घी, बहुत ज़्यादा घी नहीं डालना है। और उसके बाद मैं ना उसी कटोरी से जिससे मैंने मैदा और घी लिया था, उसी कटोरी से आधी कटोरी मैंने ली है सूजी। मतलब सूजी का यूज़ ना स्टफिंग में सबसे कम हुआ है, अभी दिखाऊंगी मैं आपको लास्ट में। तो इस तरीके से सूजी को भी ना भून लेना है, लेकिन इतना नहीं भूनना है जितना हम हलवे के लिए भूनते हैं ना, बिल्कुल ब्राउन, वैसा नहीं करना है। थोड़ा सा गोल्डन टेक्सचर आ जाए, सूजी थोड़ी सी खुशबू रिलीज़ करने लग जाए, जैसे आप देखिए कलर चेंज होने लग गया है, तो उतना ही भूनना है हमें। और सूजी ऑलमोस्ट हो गई है हमारी, देखिए। तो अब हम क्या करेंगे ना, गैस बंद कर देंगे, बट कढ़ाई गरम है तो हम थोड़ी देर इसको और भूनेंगे। और इस तरीके से अगर हम गुजिया बनाएंगे ना तो काफ़ी लंबे टाइम तक, मतलब बाहर भी रखो तो पंद्रह बीस दिन चलती है, फ्रिज में रखो तो एक डेढ़ महीने भी ख़राब नहीं होगी, आराम से आप खा सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में रख के। तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी है ये, और होली पे तो बनती ही है। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है सूजी को भी, और सूजी काफ़ी कम है ड्राई फ्रूट्स के कंपैरिजन में। फिर से मैंने सेम कढ़ाई को पोंछ लिया है और उसमें अब मैं डाल रही हूँ मावा। ये मावा है एक पाव, यानी कि ढाई सौ ग्राम। इस मावे को ना हम लो फ्लेम पे ही थोड़ा-थोड़ा गरम करते हुए चलाएंगे। इससे वैसे हम मावा को डायरेक्टली भी डाल सकते हैं, बट अभी हम इसको थोड़ा सा भून इसलिए रहे हैं ना कि एक तो देखो मावा वगैरह फ्रिज में रखा होता है, तो इसमें थोड़ा बहुत जो मॉइस्चर होगा ना वो जब हम भूनेंगे तो आराम से निकल जाएगा। तो सेम बात है कि जो हमारी गुजिया है वो जल्दी से ख़राब नहीं होगी। दूसरी बात ये है कि मावा बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है, टेस्ट इसका काफ़ी इन्हेंस हो जाता है भून देने से। तो ये देखिए मावा को हम इस तरीके से मसलते हुए भून लेंगे और मावा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, जो इसके बड़े-बड़े दाने थे वो टूट गए हैं। तो अब मैं गैस कर रही हूँ बंद और मावा को भी हम ना सेम बर्तन में निकाल लेंगे। और देखिए बिल्कुल कढ़ाई में चिपक भी नहीं रही, बिल्कुल सूखा हो गया है ये।
तो दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए मावा भी मैंने ले लिया है। तो सबसे ज़्यादा है ड्राई फ्रूट्स, सबसे कम है सूजी और मावा ड्राई फ्रूट से थोड़ा सा कम है। तो ये हो गई हमारे स्टफिंग। इसको हम रख देंगे ठंडा होने के लिए और तब तक हम देख लेते हैं कि हमने जो मैदा गूँथ के रखा है उसका हाल। तो इसका हाल बहुत ही बढ़िया है, एकदम नरम हो गया है। तो इसको हम थोड़ा सा और मसलेंगे ऐसे ही, बिना कुछ हाथ में पानी या घी लगाए नॉर्मली हम इसको। और ये देखिए इतनी देर बाद ना ये थोड़ा सा ही मसलने से बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। आप देख सकते हैं कि पहले के मैदे में और अब में कितना अंतर है। तो बढ़िया सा डो बन गया हमारा। अब हम क्या करेंगे ना कि एक इसमें से लोई बड़ी सी काट लेंगे और इसको ना लंबा कर लेंगे रोल जैसा। और फिर छोटे छोटे छोटी छोटी लोई जो होती है ना, जैसे हम पूरी की लोई काटते हैं वैसे ही काट लेंगे। और ऐसे गोल बना लेने से फ़ायदा ये होता है ना कि लोइयाँ जो भी है ना वो सारी एक साइज़ की कटती हैं। तो ऐसे करना है। और इसके बाद से इसका हम बढ़िया सा पेड़ा बना लेंगे ऐसे इस तरीके से, देखिए। और ऐसे ही हम सारा पहले बना के रख लेंगे और इसको गीले कपड़े से ढक देंगे। तो ये देखिए मैंने बना लिया है पूरा। और अगर कोई हो हेल्प के लिए तो बहुत अच्छी बात है, मैं अकेले हूँ तो मैं ऐसे ही करती हूँ। अब इसको हम चाहें तो चकले पे बेल सकते हैं, चाहें तो प्लेटफॉर्म पे। तो प्लेटफॉर्म जो है ना मैंने बहुत बार क्लीन किया है और बिल्कुल क्लीन है, तो मैं प्लेटफॉर्म पे ही इसको बेल रही हूँ। तो इसको बिना कोई आटा, बिना घी, बिना तेल लगाए नॉर्मली ऐसे ही बेल जाएगा ये बहुत अच्छे से, इसीलिए मैंने प्लेटफॉर्म का यूज़ करा है। तो इसमें क्या है ना कि देखो घी ऑलरेडी है इसमें और बहुत सख्त आटा है, तो इसमें कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। बढ़िया सा पतला सा बेलना है जो हर तरफ से एक बराबर हो, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं हो। तो इसी तरीके से ना हम एक बार फ्राई करने भर का पहले बेल ले रहे हैं और जब तक वो फ्राई होगा तब तक हम बाकी बेल के और उसको भर के तैयार कर लेंगे। चूँकि अगर दो लोग हैं फिर तो सारी चीज़ें साथ में हो जाती हैं, बट अगर अकेले हो तो आप इस तरीके से आराम से कर सकते हो। और आजकल तो ज़्यादातर लोग अकेले ही होते हैं। सो अब देखिए इस तरीके से मैंने पूरियाँ बेल ली हैं। स्टफिंग हमारा बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसमें डालेंगे चीनी। बट चीनी को मैंने ना पहले पीस लिया है, तो ये मुंह में नहीं लगेगा और बहुत टेस्टी लगेगा। और चीनी जो है ना बिल्कुल ठंडा होने के बाद ही मिलाना है, जब स्टफिंग ठंडा हो जाए तो। अदरवाइज़ स्टफिंग जो है ना वो थोड़ी चिपचिपी सी हो जाएगी, फिर गुजिया खाने में भी अच्छा नहीं लगेगा और बाद में ना जल्दी से ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो हमारा स्टफिंग बिल्कुल ठंडा हो गया था, तब मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये मैंने ली है इलायची, जिसको कूट लिया था और बीज निकाल लिए थे, कूट लिए थे। पाँच छः इलायची डाला है मैंने, तो थोड़ा सा फ्लेवर के लिए। आप चाहें तो इसमें और भी केसर वगैरह डाल सकते हैं, बट मैं सिंपल ही बना रही हूँ।
और अब इस स्टफिंग को ना खूब अच्छे से मिला लेना है ताकि जो चीनी है, मावा है, ड्राई फ्रूट्स है, वो सारी चीज़ें ना बिल्कुल बराबर हर तरफ मिल जाएं। तो इसको देखिए कितना बढ़िया मैंने मिला लिया है, एकदम भरभरा अच्छा सा स्टफिंग तैयार हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि एक पूरी ऐसे लेंगे और इसके आधे हिस्से पे ना हम थोड़ा सा पानी लगा देंगे ताकि इससे जो है ना स्टफिंग अच्छे से चिपक मतलब चिपक जाएगा जब हम इसको सील करेंगे तो। उसके बाद से इसमें लेना है स्टफिंग और डाल देना है। स्टफिंग बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि जब हम फ्राई करेंगे ना तो ये फूलेगा, तो बहुत ज़्यादा स्टफिंग होगी ना तो फटने लगेगा। तो स्टफिंग नॉर्मली भरना है हमें। ऐसे कर दिया मैंने। और अब है हमारा ये ट्रिक, मैंने ली है एक कटोरी क्योंकि मेरे पास सांचा नहीं है, और ऐसे ध्यान से रख देना है किनारों पे। और ये देखो जी, दबा दिया मैंने, ये आटा अलग हो गया। इसको हम बाद में यूज़ कर लेंगे दूसरा गुजिया बनाने के लिए। और ये है हमारा बढ़िया सा गुजिया जो बिना सांचे का और बिना हाथ के मेहनत का बहुत देर तक फोल्ड करने का कोई ज़रूरत नहीं है, बढ़िया से सील हो गया है और अच्छा सा शेप में बन के तैयार है। तो इसी तरीके से हम सारी गुजिया को प्रिपेयर कर लेंगे। और इसको ना हम आ, मतलब एक कॉटन कपड़ा लेना है जिसको धो के और निचोड़ लेना है और उससे ढक के रखना है ताकि ऊपर जो है ना वो पपड़ी ना बने। और देखो एकदम सील हो जा रहा है और एकदम बढ़िया मस्त। मैं तो ऐसे ही बना लेती हूँ क्योंकि ना वो स्टफ, वो जो सांचा होता है ना उसको पूरा एक साल संभालना बड़ा मुश्किल है, तो मेरे बच्चे तो खेल के ही तोड़ देते हैं उसको, तो इसलिए मैं ऐसे ही कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने बना लिया है। ऐसे ही सारे गुजिया को बना लेना है हमें। और दूसरी तरफ हमने चढ़ा दिया है ऑयल गरम होने के लिए। तो ऑयल को सबसे पहले एक छोटा सा कुछ डाल के चेक कर लेना है, थोड़ा सा मैदा का ऐसे गोली डाल के चेक कर लेना है। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बट ठीक ठीक गर्म होना चाहिए। फिर हम क्या करेंगे ना, सारी गुजिया को ना इसमें डाल के और अच्छे से फ्राई करेंगे। तो फ्राई हमें करने में ध्यान ये रखना है ना कि जो भी गुजिया है ना उसको बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है। बेशक आप लो फ्लेम पे फ्राई करो शुरू में, बाद में थोड़ा सा फ्लेम बढ़ा लो, बट हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मैदा जो है ना वो फटाक से जल जाता है बाहर से, और बाहर से आपको दिखेगा कि वाह बहुत बढ़िया हो गया है, बट अंदर से कच्चा रह जाएगा और फिर जो भी खाएगा उसको नुकसान करेगा। तो इसलिए ध्यान ये रखना है कि इसको बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है। थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, बट बनेगा तो बढ़िया बनेगा और खस्ता भी बहुत अच्छा होगा वैसे। तो इसको लगातार हमें मतलब पलटते रहना है, उलट पुलट करके, और बढ़िया से इसको ना हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करना है हमें। तो ये देखिए कलर इसका टर्न होने लग गया है।
और तेल पूरा होना चाहिए, कम तेल में नहीं फ्राई हो पाता है। आप चाहें तो घी में फ्राई करें तो और बढ़िया, बट मुझे बहुत सारा बनाना था तो इसलिए मैंने घी नहीं लिया है। तो देखिए कलर इसका चेंज होने लग गया है। और ऐसे ही थोड़ा पेशेंटली घुमाते हुए उलट पुलट करते हुए फ्राई करना है। और ये देखिए बढ़िया कलर आ गया है इसका। बहुत ज़्यादा अब इससे हम इसको डार्क नहीं करेंगे, क्योंकि जो मैदा है ना वो निकालने के बाद भी, कढ़ाई से निकालने के बाद भी ना थोड़ा सा और डार्क होता है, थोड़ा सा और पकता है। तो अगर हम पहले ही बहुत ज़्यादा डार्क कर लेंगे तो बाहर निकलने के बाद काला हो जाएगा और फिर वो अच्छा नहीं दिखेगा और खाने में भी मज़ा नहीं आएगा। तो अब मैं इसको निकाल ले रही हूँ। मैंने एक प्लेट लिया है, उस पर आप टिश्यू पेपर रख लो और फिर निकाल लो। वैसे बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें जाता नहीं है, जो भी ऑयल आप डालो कढ़ाई में ही रह जाता है। तो ये देखिए अब बढ़िया खस्ता करारा गुजिया बन गया है। अब इसी तरीके से ना हम बाकी बचे हुए गुजिया को भी फ्राई कर लेंगे और फिर लास्ट में दिखाते हैं आपको कि कैसा बना है। लेकिन आ, मेरे हस्बैंड तो खाए नहीं थे कभी मेरे हाथ का, मैं इन सब चीज़ों में मतलब पहले नहीं बनाती थी। तो फिर आ, मेरे हस्बैंड जब खाए तो एक खाए नॉर्मली कि चलो बनाई है तो खा लेते हैं, बट जब खाए तो कहे कि प्रीति, उनको एक्चुअली उनको शुगर है, तो उन्होंने बोला प्रीति मैं एक और खा लूँ। <laughs> मैंने बोला खा लो, मैंने चीनी कम डाला है आपकी वजह से। तो कह रहे हैं कि यार मुझे पता नहीं था तुम इतना अच्छा बनाती हो, बहुत ही मज़ेदार बना है। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं और बना दूँगी। तो फिर मैंने इसको रखा था थोड़ा सा घर के लिए, बाकी मैंने पैक किया था मंदिर के लिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है मंदिर लेके जाने में कुछ भी। तो ये है आज का हमारा गुजिया, आज की हमारी रेसिपी जो कि बहुत ही बढ़िया बनी है, आप देख सकते हैं। और बहुत ही आसान तरीके से बहुत कम टाइम में बन गया था। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अगर हो सके तो रेसिपी को शेयर भी करिए, क्योंकि होली का टाइम चल रहा है, सभी को बनाना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।